प्री भाईयों यों बैनों जोहार इस समय पूरी दुनिया कोरोना के महामारी से जुज रही है ततकाली सरकार के 15 वर्सों के सासनकाल में स्वास्त यम्ची किस्सा सेवाओं को कभी परियाप्त महत्तों नहीं दिया गया इन परसितिsel में कुरूणा जैसे महामारी का सामना करना एक बड़ी चुनोती थी परंतो हमने अब तक इस चुनोती का पुरी सक्षमता से सामना किया है हमने प्रदेश के स्वास्यों के धाचे और ब्योस्था में सुधार हे तुर, काफि काम किया है जिसके कारण ही करोना के प्रबंधन में हमारे राजी की स्थिति अन्य राजी के तुलना में काफी बहतर है पिछले साल जब करोना की पहली लहर कहम पर हमला हुआ था तो हम सब ने मिल जुलकर उसका सामना किया था वह ऐसा समय था जब हम कुरोना के विशाय में ज्यादा कुछ जानते नहीं थे ना हमारे पास इसके इलाज के लेदानाय थी ना इंजिक्सनाय थे ना विक्षिन विक्षित हुई थी और इलाज का प्रोटोकाल भी अपने प्रारंभिक अवस्ता में ही था परंतु सभी के सहीयोग से सभी के भरोसे के आत और सभी की योगदान के साथ हमने उस कठीन समय पर विजय हांसिल की थी आज एक बार फिर से कुरोना की दूसरी लहर का हम सब सामना कर रहे हैं जो पहली लहर के तुन्ला में ज्यादा संक्रमक और खतरनाख है परंतु हमें पूरा विश्वास है हम सब मिलकर अपनी नई जिम्मेदारी निभाते हुए मजबूती से इस दूसरी लहर का भी सामना करेंगे और जीतेंगे चत्तित गर में अब तक 7,13,706 लोग संक्रमित हुए हैं जिन में से 5,87,484 लोग रिकवर कर चुके हैं वर्तमान में 1,17,910 लोग एक्टी संक्रमित हैं प्रदेश में 80% अनपात में 16.5 प्रस्षत है वहीं रिकवरी दर 82.3 प्रस्षत है परंतो यह बात आपके भीतार एक नया विश्वास पैदा करेगी कि 36 गर कोईड वेक्सिनेशन के मामले में देश के कई विक्सित और साधन संपन राजियों को पीशे छोड़ चुका है प्रदेश में 55,79,000 से ज्यादा डोज वेक्सिन के लग चुके हैं और देश के बड़े राजियों से हम आगे हैं हमारे राजिय में वेक्सिनेशन भथ्तर तस्यत हुआ है जो देश में सरवाधिक है यह आगड़े सिर्फ 45 साल से ज्यादा उम्र के लोगों एवं फ्रंट लाइन वर्कर्स को मिला कर है हमने फैसला किया है कि हम प्रदेश के 18 साल से लेकर 45 साल तक के लोगों को मुप्त में कोईड वेक्सिन लगाएंगे और इसके लिए ब्यापक कार योजना और व्योसाय की गई है एक मेंसे सुरू होने वाले टिका करन अभियान के लिए हमने अपने सभी जिलों में सारी तयानिये पूरी कर ली है हमारे सभी टिका करन केंद्र पूरी तरह से तयार है भारा सरकार ने यह आवगत कराया है कि वह 18 से 44 आई वर्क के लोगों के वेक्सिनेशन के लिए एक लाग तीन हजार चालिस वेक्सिन उपलत कराएगी चूंकि वेक्सिन की कमी है इसलिए हम अपने राज्य में सबसे गरीब व्यक्ति को जिसके पास अंतियोदा कार्ड है से वेक्सिनेशन के सुरुवात करेंगे इसके लिए हिद्ग्राही को अपना रासन कार्ड और आधार कार्ड आना होगा जैसे जैसे हमें वेक्सिन मिलती जाएगी वैसे वैसे हम क्रमशा सभी वर्गों के लोगों के वेक्सिनेशन की दिसा में आगे बढ़ते जाएगे मैं अपने प्रदेश की जनता को आउगत कराना चाहता हूँ कि 2018 में जह हम प्रदेश में हमें प्रचंड जनादेश मिला था उस समय प्रदेश में कुल 289 ICU बेट थे जिसे हमने बढ़ा कर 729 कर दिया है आक्सिजन बेट 1242 थे हमने इसे बढ़ा कर 7042 तक पहुँचाया है HDU बेट एक भी नहीं था परंतो आज हमारे पास 515 HDU बेट है प्रदेश के अस्पतालों में 15,001 जनरल बेट थे जिसे हमने बढ़ा कर 29,666 कर दिया है प्रदेश में 2018 के अंत में 204 विंटिलेटर थे जिसे हमने बढ़ा कर 593 कर दिया है इस पकार हमने प्रदेश के स्वास स्विधाओं में कई गुनल की विद्धी की है जो की अपने आप में एक रिकार्ड है चतीजगर में अब तक हम 71,001 से अधिक कोविट टेस्ट कर चुके हैं हम लगातार अपनी टेस्टिंग छमता बढ़ाने का प्रयास कर रहा है हमने नए RTPCR जांच लेबों की स्थापना की मंजूरी की प्रक्रिया भी प्रारम कर दी है कुरोना प्रभावितों के लिए लेब टेस्ट और रियायती इलाज है तो निजी अस्पतालों के लिए पेकेज निधारित किये हैं ताकि कमजोर आर्थिक इस्थिति का ब्यक्ति भी अपना इलाज वजांच करवा सके दूस अक्सिजन उपलब्ध है हमने करोना कि इस लड़ाई में फंट्सी की कमी नहीं होने देने का संकल्प किया है हमने इन दो वर्सों में स्वास बजट में 880 करोड रूपिये HD RF में इस साल 50 करोड रूपिये का प्राउधान किया है जनता ने बढ़ चर कर मुख्यमत्री सहता कोस में सहता की है जो सरकार पर जनता के अटूट भरोसे का परचायक है इस कोस से हमने अभी तक 73 करोड 53 लाख रूपिये के कोवीट के खिलाप लड़ाई के लिए जीलों को जारी कर चुके हैं इस प्रकार हम एक हजार तीन करोड 53 लाख रूपिये अब तक के स्वास च्छेतर में लगा चुके हैं वहें अब भी मुख्यमंत्री सहायता कोस में 33 करोड 88 लाख रूपिया जमा हैं उनका उप्योग भी कोवीट की लड़ाई में किया जाएगा विभिन्य जीलों में कई-कई संस्थाओं और लोगों ने मुक्त हस्त से मदद की है विभिन्य भागों के फंट, जीला खनीज नियास के फंट के लावा उद्द्योगों से सैस आर मद्द से भी सहायता का स्वासन मिला है हमने फैसला किया है मई और जून महिने का राशन लोगों को एक साथ दिया जाएगा या पूरी तरह से मुफ्ट दिया जायेगा जैसा कि आप जानते हैं कि हम एक मैंसे अठारा से चमालिस साल के एक करोड तीस लाख लोगों को दो करोड साथ लाख वेक्सिन डोस मुफ्ट में लगाएंगे अठारा वर्से अधिक आयू के सभी लोगों को वेक्सिन लगवाने के लिए पंजी करण करवाना होगा इस पंजी करण 28 सप्रे से प्रारम हो गया है चुकि वेक्सिन निर्माता कमपनिया केंदर के तुनला में राज्यों को अधिक दामों पर वेक्सिन उपलब्द करा रही है इसलिए हमें इसके लिए 800 करोड रुपे से अधिक का ब्याय आएगा जो करने के लिए हम स्कृत संकल्पिद भी हैं हमने एक मैं से वेक्सिन प्रारम करने के लिए 50 लाग डोज वेक्सिन का आडर भी दिया है जिसमें 25 लाग डोज सिरम इंस्टिटूट को और 25 लाग डोज भारत भाय टोई को अडर किया है ऐसी आपदा के काल में भी लोग स्वयम होकर सरकार के साथ आ रहे हैं और एक दूसरे की मदद का हाथ बढ़ाना चाहते हैं जो कोई भी अपना जितना भी आर्थिक योगदान कोईट के विरुद इस लड़ाई में करना चाहता है वा सेक्षा से मुख्यमंत्री सहाता कोस में अपना अंसदान कर सकता है यह पूरी के पूरी राशी सिर्फ और सिर्फ कोरोनों के खिलाफ संधर्च में ही ब्याग की जा रही है चतित गड़ की जनता का सौइभ्मान ही उन्हें सबले बढ़िया बनाता है यह हम जानते हैं जनता का छोटे से छोटा योगदान भी हमारे लिए अत्यन सम्मान का विशा है जो हमारे आपसी भात्रित्व के जुडाओं को और मुजबूत करेगा आप सभी से फीर से करबद निवेदन है कि कुरोना से जुड़ी सभी सौधानिया का पालन करें भीड से बचें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, मास्क पनें, हेंड बास और सिनिटाइजर का प्रयोग करें किसी भी प्रकार के अफवा या नकरात्मक दुस्क्रचार से प्रवाइत नहूँ, सभी सपील है कि अपना वेक्शिन डूस अवस्थ से लगवाएं, सेम सुरक्षित हों और दूसरों को भी सुरक्षित करें आशा और विश्वास बनाये रखें, हम सब मिल जूलकर बहुत जल्दी इस कोईट संकर से पार जरूर होंगे